अब दिखिए मारे पास सवाल है A माइनस B का स्क्वार्ड अपॉन में B माइनस C और C माइनस A प्लस B माइनस C का स्क्वार्ड अपॉन में A माइनस B और C माइनस A प्लस में C माइनस A का स्क्वार्ड अपॉन में A माइनस B B माइनस C ठीक है इक्वल टू क्या होगा अब आपको यह सवाल करना है तो अब देखें ध्यान से इस सवाल को बनाने के लिए हमें कुछ टर्म में कुछ चीज़े मल्टिपलाई करने पड़ेंगे जैसे एक्वल के तौर पे अगर देखें हम यहाँ पे अगर उपर नीचे A माइनस B से मल्टिपलाई डिवाइड कर दें तो नीचे का टर्म A माइनस B, B माइनस C, C माइनस A हो जाएगा और यहाँ पे A माइनस B का होल क्यूब हो जाएगा सेम चीज़ यहाँ पे इंटू किससे करेंगे आप इंटू करेंगे B माइनस C से उपर नीचे है ना और इसमें आप इससे इंटू करेंगे C माइनस A से आप उपर नीचे है इंटू करेंगे ठेकिका सवाल कुछ ऐसा बन जाएगा यह ट्रांस्फर्म होके A माइनस B का क्यूब अपोन में A माइनस B B माइनस C और C माइनस A B माइनस C का क्यूब अपोन में A माइनस B B माइनस C और C माइनस A फिर हो जाएगा C माइनस A का क्यूब अपोन में A माइनस B B माइनस C 3 माइनस A देखे इस टर्म में हमें क्या हुआ इसे फाइदा इससे हमारा लोवर टर्म सारे सेम हो गए तो इसमें जब हम लिखेंगे इनका देखेगा तो हम इसे लिख देंगे A माइनस B B माइनस C और C माइनस A और उपर में आ जाएगा A माइनस B का क्यूब प्लस B माइनस C का क्यूब और C माइनस A का क्यूब ठीक है अब देखेगा यहां से एक फार्मले हम जानते हैं वह फार्मला इस्तेमाल होगा अगर आपके पास X प्लस Y प्लस Z इक्वल टू जीरो हो तो हमारे पास X का क्यूब प्लस Y का क्यूब इक्वल टू आता है 3 इंटू X इंटू Y इंटू Z ठीक है अगर हम इसको कंपेर करें उपर वाले टर्म को इसके साथ तो बिल्कुल X के जगर हम रख देते हैं A प्लस B A माइनस B Y के जगर रख देते हैं B माइनस C और Z के जगर रख देते हैं C माइनस A और इनका सम निकालते हैं तो X प्लस Y प्लस Z का आप देखी का ध्यान से कुछी ज़िए कैंसल आउट हो जाएंगी माइनस A प्लस A माइनस B प्लस B माइनस C प्लस C यह हमारा 0 आ जाएगा इसका मतलब यह है अगर मैं यहां से लिखना चाहूं देखेगा A माइनस X का Q A माइनस B का Q प्लस B माइनस C का Q प्लस C माइनस A का Q इकूल टू में तो यह हो जाएगा 3 इंटो X मतलब A माइनस B Y B-C और Z C-A clear है तो इस टर्म को यहां से ऐसे लिखने अम देखेगा अब हम जो लिखने रहे हैं माइन पाग सबाल है इसका मुण देता है उपर वाले टर्म को लिख सकते हैं 3 A-B बी माइनस C और C-A है आप और में हमारे पास सेम टर्म है ए माइनेस बी सी और सी माइनेस में ठीक है अब देखिया अपर और लोग दोनों में कैंसल आउट हो रहें ठीक है तो मारे पास जो आनसर आ जाएग आ तेहरी हमारा क्या हो आंसर हो जाएगा अजुए आपके कर दो